तो गाईज देख सकते हैं, यहाँ पर हमने किये सलेब पाइपिंग, यहाँ पर एक फेन बोक्स रखा है यहाँ पर निनका बेड आएगा उसके हिसाब से एक फेन बोक्स और चार कंस्टिट बोक्स उदर रखे हैं और बेंड ड्रोप कर दिये गए हैं स्विच बोट के लिए यहाँ से देख सकते हैं, अब आगे फेन बोक्स एक, एक कंस्टिट बोक्स है इधर ओपन किचन का एरिया है, इसलिए फेन बोक्स को थोड़ा हटा कर रखा है यहाँ पर यह दो चति में एक फेन कंस्टिट बोक्स है उसके बाद जीने पर है और उसके बाद आगे जीने प यहाँ पर मेन सप्लाई है वह उपर के लिए लाइन छूड़ दी गई है यहाँ पर छे कंस्रिट बॉक्स तीन इधर तीन इधर और दो फेन बॉक्स है देख सकते हैं एक कंस्रेट बोक्स एदर है स्विच बोट के लिए बेंड उतार दिये गए हैं यहां पर भी यह यह रूम है यहां पर चार कंस्रेट बोक्स और दो फेन बोक्स रखे गए हैं पाइपिंग देख सकते हैं किस तरह से की गई है करना वहराइं यहां इसके बात में आरे क adventurous इन अगेश फीट जल्ग कर दिया गया है यहां पर दो छती में कॉंस्रेट बोक्स और देजाइन के लिए झूड़ द्खेंग अ उसमें लाइट आएंगी इस तरह से देख सकते हैं से लेफाइपीन करते हैं हमारी वीडियो को देखकर आप जो है काम कर सकते हैं यह उनके लिए है जो कुछ नहीं जानते हैं लेक्ट्रिक के बारे में बागे लेक्ट्रिशन को तो सब पता ही होता है यह हमारा सदाब भाई है मुझे भी दे ग्लास पानी तो गाइस सब तक के लिए